नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है JK IT Mantra YouTube channel में। Navy Tradesman के एग्जाम होने ही उसके लिए नॉन टेक की क्लासेज शुरू की है। जनरल अवेयरनेस आपको लिखा दिखाई दे रहा होगा, ये मिसप्रिंट है। मिक्स क्वेश्चन लेकर उपस्थित हुए हैं, यानी कि सभी टॉपिक के आपके सामने मिक्स क्वेश्चन रहेंगे। जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग, मैथ्स और इंग्लिश, पूरा टॉपिक आपके सामने रहेगा, तो आप क्लास को देख लीजिए लास्ट तक। एक क्लास इससे पहले हो चुकी है, अब दूसरी क्लास है तो आप इसे भी ज़रूर देख लीजिए क्या रहने वाला है, पूरा सिलेबस आप देख लीजिए और आज से स्टडी शुरू कर दीजिए। इससे पहले भी बहुत सारी क्लासेज आपके सामने रख दी है, आप उनको भी ज़रूर अटेंड कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है ITI based non tech की तैयारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपसे रिक्वेस्ट है, पहली बार यदि चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। आपके लिए मेहनत करते हैं, बीस बीस आज पच्चीस पच्चीस मिनट की क्लासेज लगाते हैं और आप देखते ही नहीं हैं। अब देखिए, हमने एक, एक सीरीज शुरू की थी, Non Technical का संपूर्ण सिलेबस आपके सामने रखने का टारगेट था, वो भी दिसंबर 2023 तक, यानी कि अप्रैल से दिसंबर काफ़ी टाइम होता है, इसमें हम पूरा आपको सिलेबस करवाने वाले थे। और ये आपको सीरीज यदि पूरी अटेंड करते हैं तो railway ALP and technician, navy tradesman, CPRI, DMRC, NPCIL और एक मेन एग्जाम जो आप सभी के दिल के करीब है, drdo ceptam 11, इनमें से आप कई एग्जाम को क्लियर कर लेते यदि इस सीरीज को आप कंटिन्यू लेते तो। तो हमने इसकी दो वीडियोज अपलोड की हैं, आप उनको भी देखिए, अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा तो इस सीरीज को आगे बढ़ाएंगे, वरना ये सीरीज नहीं होने वाली है। और मुझे पूरा, पूरा कॉन्फिडेंस है और आपको भी हो जाएगा, क्वेश्चन देखेंगे तो। इस सीरीज को यदि हम दिसंबर तक आप और हम दोनों मिलकर यदि चलाते हैं तो 2023 में जो भी बड़ी भर्तियां आने वाली है, जो भी बड़ी भर्तियां चल रही है, उसमें से कुछ में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और यदि आपका एक बार सिलेक्शन हो गया ना, तो फिर आपको किसी की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। तो इस सीरीज को अपना रिस्पॉन्स दीजिए, फिर आगे कंटिन्यू करेंगे। इस क्लास को आगे बढ़ाते हैं जिसमें आपके सामने ही Non Technical क्वेश्चन जो आपके हैं navy Tradesman के लिए। और आपके एक नेवी ट्रेड्स के लिए हमने एक PDF डिजाइन की है, आप इस PDF को भी डाउनलोड कर लीजिए। 700 क्वेश्चन है, उसका भी लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में। देखिए अब आपके सामने ही 5041 का वर्गमूल कीजिए। वर्गमूल करने का आसान तरीका मैं आपके सामने बताऊं तो सिंपल तरीका होता है कि आपके सामने जो ऑप्शन है इजी, यानी कि कम टाइम में करने का तरीका बता रहा हूं। आपके सामने जो ऑप्शन है उसे दो बार गुणा कीजिए, तो सेवन वन को आप सेवन वन से एक बार गुणा कीजिए तो आप कहेंगे आएगा सेवन वन। फिर आप मल्टीप्लाई कर दीजिए सेवन वन इंटू आपके सात से, तो आप कहेंगे सात और फिर फोर नाइन, यानी कि ये आपके सामने एक चार जीरो और पाँच, पाँच सौ इकतालीस है जिसका वर्गमूल पूछा था, यानी कि आप कह सकते हैं सेवन वन है। चारों ऑप्शन को ट्राई कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। एक और तरीका है, वो तरीका क्या है, ऑफिशियल तरीका वही है, आप उसे फॉलो कीजिए, लेकिन उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। अब देखिए आपको एक सौ ये लिखना है, फिर आपको डिवाइड करना है, दो से करेंगे तो आप कहेंगे लास्ट में विषम है, जाएगा नहीं, तो अब आप कीजिए तीन से, तीन से भी नहीं जाएगा तो पाँच से कीजिए, पाँच से भी नहीं जाएगा तो आप सात से कीजिए। इस प्रकार से आपको करना है, डिवाइड करते जाइए, फिर आपका आंसर आएगा और लास्ट में आप कर सकते हैं सेवन वन इसका वर्गमूल होगा। तो मैं आपको कहूँगा ऑप्शन से कीजिए, जल्दी हो जाएगा और एग्जाम में टाइम भी यही मिलता है, तो ऑप्शन वाला ऑप्शन बेटर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है कि जब कई प्रतिरोध में जोड़े जाते हैं तो उनका संयुक्त प्रतिरोध उनमें से न्यूनतम प्रतिरोध से कम होता है। अब देखिए प्रतिरोध के संयोजन से जनरल अवेयरनेस में भी आ सकता है, जनरल साइंस में भी क्वेश्चन आ सकता है। आप कहेंगे जनरल साइंस तो हमारे सिलेबस में ही नहीं है, तो जनरल साइंस क्या है, जनरल अवेयरनेस के साथ ही आ जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि वोल्ट मीटर क्या मापता है, आप कहेंगे वोल्टेज, लेकिन ये जनरल साइंस का क्वेश्चन है। जनरल अवेयरनेस में ये यूँ आया है कि आपको पूछना चाहता है आपको जागरूकता कितनी है, आप कितने जागरूक हो, यानी कि जनरल अवेयरनेस का मतलब है आपको जनरल साइंस, इंग्लिश सभी में से जो नॉलेज है वो आपसे पूछ सकते हैं। आगे देखिए, अब इसे करने के लिए दो प्रतिरोध का संयोजन होता है, एक होता है सीरीज। सीरीज का मान मतलब होता है कि यदि आपने दो प्रतिरोध जोड़े हैं, एक दस ओम का और एक पाँच ओम का, तो टोटल प्रतिरोध वो लाइन में ड्रॉप करवाएगा वो पंद्रह ओम हो जाएगा, यानी कि जुड़ जाएगा। तो ये तो हो गया आपकी जोड़ हो गया, सर्वाधिक हो गया। एक होता है समांतर। समांतर में क्या होता है कि न्यूनतम प्रतिरोध से भी कम होता है। कैसे होता है मैं आपको अभी करके बताता हूँ। मान लेते हैं कि एक प्रतिरोध का मान है तीन और एक का मान है आपके फिर से तीन, तो अब आपकी समांतर में छः नहीं होगा। अब क्या होगा, तो अब आपको सूत्र लगाना है आर इंटू एन, आर बट्टे एन। तो आप कहेंगे आर है आपके तीन और बट्टे आपको लगाना है क्योंकि दो है, तो आप कहेंगे डेढ़ ओम प्रतिरोध आ रहा है, तो ये तीन से भी कम है। यानी कि समांतर में क्या होता है, प्रतिरोध का मान होता है कम से कम जो मान का प्रतिरोध है उससे भी कम आता है। कैसे, एक और तरीके से सोल्व करते हैं। मान लेते हैं आपके पास दो तीन प्रतिरोध है, एक तीन ओम का है, एक आपके छः ओम समांतर में है ना, तो ये दूसरा आपके छः ओम का है और तीसरा आपके नौ ओम का है। अब तीनों का जब संयुक्त आप प्रतिरोध ज्ञात करेंगे तो उसका मान तीन ओम से भी कम आएगा, तीन ओम से भी कम आएगा। कैसे आएगा, तो आपको फॉर्मूला यूज करना है एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री. फिर आपको एलसीएम ज्ञात करके करना है, तो उसका जो मान आएगा वो तीन ओम से भी कम आएगा। तो ये आपको लाइन याद कर लेनी है कि समांतर में प्रतिरोधकों का संयुक्त मान न्यूनतम मान से भी कम होता है। आगे क्वेश्चन है कि select the option that represent the number of square in the given figure, यानी कि इस आकृति में दिए गई वर्गों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए ये आकृति है, इसमें वर्ग एक तो मुझे ये वाला वर्ग दिखाई दे रहा है। वर्ग का मतलब होता है चारों भुजाएं जिसकी बराबर हो।
दूसरा आप कहेंगे एक ये वाला वर्ग है जिसमें चारों भुजाएं बराबर है। इसके अलावा मुझे तो कोई वर्ग दिखाई नहीं दे रहा है, यदि आपको दिखाई दे रहा है तो आप बता दीजिए। दो इसमें वर्ग हैं, आप भी इसी कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं एक बार हटा देता हूं ताकि आपके सामने ये पूरी संख्या बनी रही, ताकि आप कर पाएँ। PDF आपको हमारी टेलीग्राम पर मिल जाती है क्लास होने के तीन चार घंटे के अंदर अंदर, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन पहले क्लास लीजिए, उसके बाद PDF, क्योंकि PDF में कुछ बातें समझ नहीं आएगी। अब कह रहा है कि 8.5 साधारण वार्षिक ब्याज के दर से 6 वर्षों के लिए 2000 राशि पर कितना ब्याज होगा। तो सिंपल इंटरेस्ट है, फॉर्मूला होता है पी टी आर बट्टे सौ, पी टी आर बट्टे सौ। पी होता है आपके जो निवेशित की गई है वो राशि 2000, टी होता है आपके टाइम और आर होता है आपके दर, तो 8.5 है और बट्टे में आपको लगाना है 100। अब एक पॉइंट हटाएंगे तो नीचे आ जाएगा जीरो, तीन जीरो से तीन जीरो आपके हो जाएंगे कट। अब आप ऊपर की ऊपर कैलकुलेशन कर लीजिए, दो इंटू छः तो बारह को आप गुणा कर लीजिए आठ पॉइंट पाँच से, यानी कि पिचासी से, तो आप कहेंगे पिचासी और पिचासी करेंगे एक सौ सत्तर और एक सौ सत्तर से छः सौ कर लीजिए, यानी कि आपके एक हज़ार बीस आता है। तो ये कैलकुलेशन कर लीजिए, सबका अलग अलग तरीका होता है कैलकुलेशन का, करके आंसर का मिलान जरूर करें। नीचे दिए गए अक्षरों के क्रम से लापता अक्षर मिसिंग नंबर को फाइंड कीजिए। अब देखिए संख्या क्या है, के है, एम है, पी है, टी है। अब देखिए के के बाद एम आया है तो क्या हुआ है, एल एक छोड़ दिया, एम के बाद पी आया है तो एन और ओ छोड़ दिया, दो छोड़ दिए, पी के बाद टी आया है तो क्यू आर एस तीन छोड़ दिए, यानी कि पहले एक छोड़ा फिर दो छोड़े, अब तीन छोड़ दिया, तो अब आगे क्या छोड़ना चाहिए, आप कहेंगे चार, तो टी के बाद यू वी डब्ल्यू एक्स, चार को छोड़ दीजिए और आना चाहिए वाई। ये रहा ऑप्शन नंबर सी में, कर दीजिए। रीजनिंग का सिंपल सा क्वेश्चन है। हर शाम छः बजे क्लास होती है, ज्वाइन जरूर कर लीजिए। V K knowledge electrical app download कर लीजिए, टेस्ट सीरीज वहाँ उपलब्ध है। यदि तीन दर्जन अमरूद का मूल्य नब्बे रुपये है तो दो सौ चालीस में कितने अमरूद खरीदे जा सकते हैं। देखिए क्वेश्चन थोड़ा मॉडरेट लेवल का है, अच्छा क्वेश्चन है। तीन दर्जन का मूल्य दे रखा है, यानी कि आप कहेंगे एक दर्जन में कितना होता है, तो आप कहेंगे बारह चीज़ें होती हैं एक दर्जन में, एक दर्जन में बारह होती हैं, तो तीन दर्जन में कितने होंगी, तो आप कहेंगे तीन दर्जन में छत्तीस अमरूद होंगे, यानी कि टोटल छत्तीस अमरूद हमने नब्बे रुपये में खरीदे। तो हमें ज्ञात करना है एक अमरूद की वैल्यू, यानी कि एक अमरूद कितने रुपए का है। एक अमरूद का प्राइस ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, नब्बे में छत्तीस का भाग देंगे, तो आप कह सकते हैं कि एक अमरूद का मूल्य कितना है, नब्बे बट्टे छत्तीस, है ना। तो अब आपको कितना ज्ञात करना है, दो सौ चालीस रुपये में कितने अमरूद खरीदे, तो हम कह सकते हैं कि नब्बे यहाँ लिख रहा हूँ मैं कि नब्बे रुपये में छत्तीस अमरूद खरीदे हैं तो मान लेते हैं एक्स अमरूदों की संख्या, एक्स अमरूदों की संख्या या अमरूदों की संख्या जेड है तो आपको कितने रुपए देने पड़ेंगे? 240। यदि मैं कहता हूं कि एक पेन पाँच रुपये का है तो दस पेनों के कितने रुपए होंगे? तो आप कहेंगे दस पेनों की ए, पाँच को गुणा कर देंगे दस से। उसी प्रकार से हमने एक अमरूद का रुपये निकालकर अमरूदों की संख्या से गुणा किया है तो हमारे पास 240 आना चाहिए, क्योंकि टोटल हमारा बिल 240 का है। अब देखिए हमें जेड ज्ञात करना है तो उल्टा कर दीजिए, तो हम क्या करेंगे 240 इंटू छत्तीस बट्टे नब्बे, क्या करेंगे छत्तीस बट्टे नब्बे। अब काटा पीटी करनी है, अब कुछ नहीं करना, काटा पीटी जीरो से जीरो आप कहेंगे तीन से चार बार में, और अब आपकी यहाँ तीन बार में ना, यानी कि नौ से कट कर दिया मैंने, नौ चौक छत्तीस से। अब ऊपर आपको मल्टीप्लाई कर देनी है तो छः और आठ और एक नौ छिन्नवे, यानी कि टोटल अमरूदों की जो संख्या है वो 96 आएगी। ऑप्शन नंबर सी के अकॉर्डिंग हमारा आंसर सही है। कैलकुलेशन आप कर लीजिए, सबका अलग अलग तरीका होता है, मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ और मैंने तरीका आपको बता दिया है। पीडीएफ में अच्छे से समझ नहीं आएगा, क्लास को अटेंड कर लीजिए और आपको समझ आ जाएगा कि आंसर कैसे आया है। अब आगे आपके पास मैथ का क्वेश्चन है और बोडमास नियम से करना है। बोडमास का नियम कहता है पहले छोटे वाला ब्रैकेट सोल्व करो, ये वाला करेंगे। छोटे वाले ब्रैकेट में भी पहले भाग को सोल्व करो, तो भाग यहाँ है बारह में तीन का भाग दीजिए चार, और चार आठ में से माइनस कर दीजिए तो आप कहेंगे कि यहाँ आएगा पूरा ही चार, यानी कि एक ब्रैकेट की जगह क्या आएगा चार। अब दूसरा ब्रैकेट सोल्व कीजिए, यहाँ भाग का निशान है तो कर दीजिए, आप कहेंगे बीस माइनस चार, और यहाँ भी भाग का निशान है तो आप कर दीजिए भाग, तो ये भाग होगा यानी कि एक बन जाएगा। तो यहाँ आपकी बीस में से आप एक माइनस कर दीजिए यानी कि उन्नीस। अब आगे है आपकी अड़तीस माइनस उन्नीस, तो आप कहेंगे उन्नीस, अड़तीस माइनस उन्नीस उन्नीस, और अब आपके सामने है पैंतालीस माइनस उन्नीस। तो ये आप कैलकुलेशन करके बताइए क्या आंसर आ रहा है। तो मैं कहूँगा पैंतालीस में से यदि हम बीस माइनस करते हैं तो पच्चीस आता है, है ना, और उन्नीस माइनस करेंगे तो छब्बीस आएगा। ये लिखिए आपके सामने आंसर है। बोडमास नियम आना चाहिए। हालांकि मैंने इस बोडमास के नियम पर बहुत सारे क्वेश्चन हर क्लास में करवा दिए, अब मैं अच्छे से एक्सप्लेन करना नहीं चाहता क्योंकि एक बार जो क्वेश्चन हो चुका है उसे आप बार बार न देखिए, तरीका आपको आ गया है, अब आप वहाँ से देख सकते हैं। भोजन वैसे ही फ्रिज से संबंधित है जैसे कपड़े संबंधित है, यानी कि रीजनिंग का क्वेश्चन है, आपको दे रखा है भोजन, भोजन उसके बाद दो डेट अनुपात अनुपात लगाकर लिख रखा है फ्रिज, समानुपात लगाकर दे रखा है आपको कपड़े, और हम आपको यहाँ क्वेश्चन मार्क दे रखा है। तो आप कहेंगे भोजन को हम फ्रिज में रखते हैं तो कपड़ों को कहाँ रखेंगे, अलमारी में। आंसर कर दीजिए, सिंपल क्वेश्चन है, रीजनिंग में ऐसे ही आएंगे।
पिचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट सेंटीग्रेड में कितने का होता है? तो आपको एक लाइन याद होगी, अट्ठानवे डिग्री किसके बराबर है? आप कहेंगे सैंतीस डिग्री के बराबर है, यानी कि शरीर का टेम्परेचर सैंतीस डिग्री और फ़ारेनहाइट में अट्ठानवे पॉइंट समथिंग होता है। तो अब आपको सैंतीस, तो आप कहेंगे पिचानवे और अट्ठानवे आसपास है, तो पैंतीस और सैंतीस भी बराबर होंगी, लेकिन आप कैलकुलेशन भी तो करेंगे, एक फॉर्मूला होता है उससे कर लीजिए, आंसर आएगा सी बट्टे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस डिग्री बट्टे नौ। ये फॉर्मूला होता है, लगा दीजिए, आंसर आ जाएगा। सी ज्ञात करना है तो आप कहेंगे पाँच की हम उधर गुणा कर देंगे, पिचानवे एफ की जगह रखेंगे और बत्तीस माइनस करेंगे, तो मैं कहूँगा तीन आया और आपकी छः आया, तिरसठ इंटू आपके आ जाएगा पाँच, क्यों? क्योंकि ये इधर गुणा करेगा, बट्टे नौ आएगा, तो नौ से हम कट कर देंगे एक बार, तीन से करते हैं ये तीन बार और ये दो इक्कीस बार, ये आपके सात बार और सात के ऊपर पाँच से गुणा कर दीजिए पैंतीस, ये रहा। कैलकुलेशन का तरीका पता होना चाहिए, सूत्र आपके सामने है। तो यही थी आज की क्लास, मैंने स्पीड से करवा दी है क्योंकि टाइम वेस्ट क्यों करें, कम बच्चे अटेंड कर रहे हैं तो मैं स्पीड से करवाऊंगा। PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं और सात सौ क्वेश्चन की भी PDF का लिंक दे रखा है, उसे भी डाउनलोड कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।